CRPF Constable 2023 का जितने भी स्टूडेंट जो फॉर्म भर रहे हैं, देखो एक चीज़ सर्टिफिकेट के से रिलेटेड बताना चाहूँगा, जितने भी ओपन कैटेगरी यूआर कैंडिडेट को हटा दो, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, एसटी जितने भी कैंडिडेट्स हैं सभी ध्यान रखें कि आपका सर्टिफिकेट आपका जो है वो आपका सेंट्रल लेवल का होना ही होना चाहिए। अब यहाँ पर मैं ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए बता देता हूँ, ठीक है, बाकी अदर कैटेगरी के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि मेन क्या रहता है ना कि जितने भी स्टूडेंट जो ईडब्ल्यूएस के होते हैं, बाकी अदर कैटेगरी के होते हैं, वो ज़्यादा रील्स वगैरह ज़्यादा देखेंगे, ये सब नॉलेज वाली वीडियो नहीं देखेंगे। जब एंड टाइम वो सिलेक्ट होते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का नंबर आता है, तब ये बात कहते हैं कि सर मेरा आपका क्रूशियल डेट करेंगे, मेरा ऐसा इशू ये इशू है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपका इस तरीके से सर्टिफिकेट सेंट्रल लेवल का बना हुआ है, देखो दिमाग में एक चीज़ आप अच्छे से रखना कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो आपका इंग्लिश में होना चाहिए, और अगर आपने एसएससी वगैरह में से फॉर्मेट लेके अगर आपने वही बनवाया हुआ है तो वो पूरी तरीके से आपका चलेगा, लेकिन स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट बिल्कुल भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नहीं चलेगा। ये चीज़ दिमाग में रख लो। 25 अप्रैल लास्ट डेट है, तो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट जो है, जैसा आपको पता है कि 1 अप्रैल से 31 मार्च तक वैलिड होता है, उसके बाद एक्सपायर हो जाता है। तो 1 अप्रैल 2023 से आपका जो नया सर्टिफिकेट जितने भी कैंडिडेट्स का बनेगा वो आप बनवा के रख ले, क्योंकि 25 अप्रैल के पहले पहले जो 23-24 वाला सर्टिफिकेट है वो आपके पास होना चाहिए। फिर भी कोई भी डाउट है Instagram पर Sarkari Naukri Vale Baba टाइप करके पूछो, लेकिन दिमाग में एक चीज आप अच्छे से रख लेना कि 1 अप्रैल के बाद आपका सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट, अगर आपका एसएससी फॉर्मेट जो है वो आपका एसएससी वाले में बनवाया तो भी चल जाएगा, इसमें भी सेम वही फॉर्मेट है। दिमाग में एक चीज़ रख लें। और जितने भी बिहार के स्टूडेंट हैं जिनका ऑनलाइन बनता है उनके इसमें प्रॉपर मेंशन होता है सेंट्रल और स्टेट की वैकेंसी का लिस्ट का, ठीक है। बाकी अदर जितने भी स्टेट है वहाँ पे नहीं मेंशन होता है, यूपी वगैरह में तो आपका ऑफलाइन ही बनता है। तो ध्यान रखें सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और इसके बाद किसी ने अगर मुझसे पूछा कि सर 25 अप्रैल क्रूशियल डेट थी, उसके बाद का मेरा सर्टिफिकेट है, तो इसके जो जिम्मेदार जो है वो आप ही होंगे, मैं कुछ भी हेल्प नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि लगातार कई स्टूडेंट ये मुझसे पूछते हैं तो मैं उनको फिर 50 तरीके के सॉल्यूशन बताता हूं, तब जाके चीज़ें होती है। तो दिमाग में ये चीज़ रख लो, नहीं वीडियो देखा है तो आप आराम से रील देखो, मौज करो ये चीज़ें, क्योंकि तुमसे ना हो पाएगा, इतना हम बता दे रहे हैं। जो इंसान अपने फ्यूचर के प्रति सीरियस नहीं है, ठीक है, वो फिर आगे कुछ नहीं कर पाएगा। तो ये मैं जो बता रहा हूँ ध्यान रखो, अपने ग्रुप सर्कल फ्रेंड सर्कल में शेयर कर लो। ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा आपको, 27 मार्च से अभी भी टाइम है, 27 मार्च से आपके फॉर्म स्टार्ट है। 1 अप्रैल को भी अगर आप बनने के लिए दोगे ना, हम लिख के दे रहे हैं कि 15 तारीख 20 तारीख तक आपका हर हाल में बन के आ जाएगा। लेकिन टाइम से अगर आप सीरियस होगे तो दे दोगे, नहीं सीरियस होगे तो फिर बैठे रहो फिर।